अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करता हूँ सब लोग खैरियत से होंगे और अल्लाह सबको खैरियत से रखे। डियर स्टूडेंट्स, आज के इस वीडियो के अंदर हम लोग CS408 जो है वो लेक्चर नंबर 11 से लेकर लेक्चर नंबर 15 तक कवर करेंगे। सबसे पहले हमारे पास यहाँ पे कॉन्सेप्ट आ जाता है मेंटल मॉडल का। Mental model is an explanation of how something work. The phrase mental model is explain, explain concept, framework और world wide view that you carry around in your mind. Mental model में क्या होता है कि एक्सप्लेन करती हो कि how something work, कोई भी चीज़ है वो काम कैसे करती है, ठीक है। वो एक्सप्लेन करता है किसी भी चीज़ के कॉन्सेप्ट को, फ्रेमवर्क को और वर्ल्ड वाइड उसके व्यू को, ठीक है जी। उसके बाद यहाँ पे आपने कुछ भी नहीं करना, इन सारी चीज़ों को आप स्किप कर दें। और मैं देखता हूँ अगर आपके पास यहाँ पे कुछ करवाने वाला तो मैं आपको वो करवा देता हूँ जी। एक्शन साइकिल, एक्शन साइकिल जो है बेटा उसके अंदर दो एस्पेक्ट्स होते हैं, एक एग्जीक्यूशन और दूसरा इवैल्यूएशन। एग्जीक्यूशन हम कहते हैं कि हम क्या काम कर रहे हैं, ठीक है। इवैल्यूएशन क्या होता है कि हम कंपैरिजन करते हैं कि वर्ल्ड के अंदर क्या हो रहा है और क्या होना चाहिए था। उसके बाद स्टेजेस ऑफ एग्जीक्यूशन आ जाते हैं और स्टेजेस ऑफ इवैल्यूएशन आ जाते हैं। ये इंपॉर्टेंट शॉर्ट क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट लॉन्ग क्वेश्चन है, समटाइम आ जाता है, इसको ध्यान से करिएगा। कहता है जी start at the top with the goal, the state that is to be achieved. कि स्टार्ट आपने कहाँ से करना है, टॉप से, विद the goal, ठीक है जी। उसके बाद the state that is to be achieved, the goal is translated into an intention to do some action. The intention must be translated into a set of internal commands and action sequence that can be performed to satisfy the intention. ये आपने यहाँ तक कर लेना है, ठीक है जी। उसके बाद ये इजी टू लर्न है, आप इसको अगर एक बार पढ़ेंगे तो आपको लर्न हो जाएगा, इतना कोई मुश्किल नहीं है। उसके बाद ये इवैल्यूएशन का स्टेज दिए गए हैं कि evaluation start with our perception of the world. This perception must be interpreted according to our ex-, expectations and then compared with respect to both intentions and our goals. उसके बाद ये खैर मैं आपको आगे बढ़ा देता हूँ एरर्स के बारे में। एरर्स क्या होते हैं? एरर बेसिकली मिस्टेक्स को कहा जाता है कि जो हमसे गलतियाँ होती हैं तो उसको यहाँ पे एरर कहा जाता है। अब मिस्टेक आ गई है कि an incorrect action is taken based on incorrect decision. फ़र्ज़ करें जी अगर आपने कोई इनकरेक्ट एक्शन परफॉर्म कर दिया, जाहिर है उससे फिर आपका डिसीजन इनकरेक्ट हो जाएगा। फ़र्ज़ करें जी आपने एक फाइल को कॉपी करना था, आपने उसको डिलीट कर दिया, तो ये एक इनकरेक्ट एक्शन है, ठीक है। For example trying to throw the icon of the hard disk into the waste basket in the desktop metaphor as a way of removing all existing file from the disk is a mistake. यानी कि कहते हैं कि अगर आप मिस्टेक से क्या करना चाहते थे कि आप आइकॉन को क्या करना चाहते थे, हार्ड डिस्क के बाहर वेस्ट बॉक्स में फेंकना चाहते थे, लेकिन आपने गलती से क्या कर दिया कि सारी फाइल्स को ही रिमूव कर दिया, ठीक है, तो एक तरह की गलती है। स्लिप्स क्या होता है कि they happen by accident such as mistaking types by pressing the wrong key और selecting the wrong menu item by overshooting. यानी कि अगर हम कोई गलती से कोई की प्रेस कर देते हैं, हमने दबानी कोई और की थी, दबा हम कोई और की देते हैं, तो ये हमारे पास स्लिप कहलाता है कंसेप्ट। उसके बाद लेक्चर नंबर 12 आ गया है। उसके अंदर हमारे पास यहाँ पे कंसेप्ट दिया गया है कॉन्सेप्चुअल मॉडल का। इसके अंदर क्या होता है कि एक वे जिसके थ्रू डिज़ाइनर जो है अपने पूरे के पूरे प्रोग्राम को रिप्रेजेंट करता है, उसे हम कॉन्सेप्चुअल मॉडल कहते हैं। इसमें क्लियर, ऑब्वियस और सब्सटेशनल तीन चीज़ें यहाँ पे आपने गौर करनी होती हैं, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे गोल ऑफ एग्जीक्यूशन और गोल ऑफ इवैल्यूएशन में फ़र्क बताया गया है। गोल ऑफ एग्जीक्यूशन में क्या होता है कि आप डिफरेंस करते हो between intention and allowable action, यानी कि जो आप करना चाहते थे और जो आपको अलाउ है। इंटेंशन का मतलब क्या होता है कि जो आप करना चाहते थे, और अलाउएबल एक्शन का मतलब कि जो आपको अवेल है। उसके बाद गोल ऑफ वैल्यूएशन का मतलब क्या होता है, सॉरी गोल ऑफ वैल्यूएशन का मतलब क्या होता है कि amount of effort a person must inserted to interpret the physical state of the system and determine how well the expectation intention have been made. कहते हैं कि आप कितनी एफर्ट जो है एक पर्सन इन्वेस्ट कर रहा है उस चीज़ को अचीव करने में जो वो करना चाहता था। उसके बाद यहाँ पे सेवन स्टेज आ गए हैं। उसके बाद यहाँ पे डिज़ाइन प्रिंसिपल कंसेप्ट आ गया। मोस्ट इंपॉर्टेंट कंसेप्ट यहाँ से शुरू हो रहे हैं जी डिज़ाइन प्रिंसिपल के। तो सबसे पहले यहाँ पे विजिबिलिटी का कंसेप्ट है। विजिबिलिटी में क्या होता है कि आप अपने फंक्शंस को मोर विजिबल करते हो ताकि जो यूज़र है उसको पढ़ ले ईजीली और उसको अंडरस्टैंड कर ले। जैसे यहाँ पे देखें कुछ फंक्शन हमें विजिबल करके दिखाए होते हैं ज़्यादा अच्छे से ताकि हम उसको ईजिली अंडरस्टैंड कर पाएँ, ठीक है जी। यहाँ पे सर ने आपको दिखाया हुआ है। अफोर्डेंस क्या होता है? Affordance is term used to refer an attribute of an object that allows people to know how to use it. जो कि ये एक ऐसा एट्रीब्यूट है, एक ऐसा ऑब्जेक्ट है जो अलाउ करता है, जो बताता है लोगों को इसको कैसे यूज़ करना है। जैसे अक्सर आपने देखा होगा आ, हम क्लू देते हैं, अक्सर हम वो लिफ्ट के अंदर वो हमें बटन दिए होते हैं कि आप एक नंबर दबाएं वो एक वाली मंजिल पे चल जाएंगे, दो वाला दबाएंगे बटन तो दो वाली दूसरी मंजिल पे चले जाएंगे। तो ये चीज़ यहाँ पे दी गई है। उसके बाद रियल और परसीव्ड अफोर्डेंस यहाँ पे दी गई है। अब रियल में क्या होता है कि physical object are said to be real affordance. उसके बाद परसीव्ड में क्या होता है कि यूज़र इंटरफेस जो होते हैं स्क्रीन बेस्ड और वर्चुअल, उसके लिए आपको कोई भी जो है कह लें कोई डिज़ाइन करना कोई सेंस नहीं बनाता। उसके बाद कॉन्स्ट्रेंट्स का कंसेप्ट दिया गया है कि कॉन्स्ट्रेंट रेफर करता है रिस्ट्रिक्शन को, किसी भी काइंड की अगर कोई रिस्ट्रिक्शन हो रही है किसी मूवमेंट के ऊपर तो उसे हम कॉन्स्ट्रेंट कहते हैं, ठीक है। Physical constraint refer to the way that the physical objects restrict the movement of thing. For example the way of an external disk can be placed into a disk drive. अब इसमें क्या कह रहा है कि आपको फिजिकल कॉन्स्ट्रेंट में जिस तरह आपको बताया गया है आपने उसी तरह उसके अंदर वो चीज़ इंप्लीमेंट करनी होती है। जैसे मिसाल के तौर पे डिस्क जो है उसकी एक साइड ही सिर्फ राइटिंग वाली होती है कि अगर आप सीधी डिस्क डालेंगे तब भी उसको कंप्यूटर जो है वो राइट करेगा, अगर आप उसको उल्टा डाल देंगे तो वो उसको नहीं चलाएगा।
लॉजिकल कंस्ट्रेंट बताया गया आगे। लॉजिकल कंस्ट्रेंट में अपना सेंस ऑफ ह्यूमर यूज़ करते हैं और हम राइट चीज़ को पिक करते हैं। जैसे सपोज करें कि हमने ये यूएसबी वाली पोर्ट है उसके अंदर कभी भी हम वीजे वाली तार नहीं लगाते, या कभी भी हम वीजे वाली तार की जगह जो है हम यूएसबी वाली तार यूएसबी नहीं लगाते, क्योंकि हमें सेंस होती है इन चीज़ों की। कल्चर कंस्ट्रेंट्स में क्या होता है कि हमें कुछ साइन बोर्ड दिखाए गए होते हैं, जैसे अब यहाँ पे रेड वार्निंग के लिए हमें दिखाया जा रहा होता है, ठीक है, इसमें कुछ सिग्नल के अंदर हमें दिखाया रहा होता है डेंजर, या कुछ वो रास्ते बताए जा रहे होते हैं सिग्नल्स के ऊपर, साइन बोर्ड्स की बात कर लें आप, तो ये वो है। यहाँ पे मैपिंग क्या होता है? Mapping relationship refer the controls and their effect in the world. अब सपोज करें जी आप एक मल्टीमीडिया का सॉफ्टवेयर चला रहे हैं, उसके अंदर हमारे पास यहाँ पे कुछ बटन्स दिए गए हैं कि अगर आप आ, आगे वाला बटन दबाते हैं, नेक्स्ट वाला तो क्या होता है, बैक वाला बटन दबाते हैं तो क्या होता है, पुश वाला बटन दबाते हैं तो क्या होता है। तो ये सारी सारी चीज़ें यहाँ पे मैपिंग कहलाती है कि जो आपके पास कंट्रोल था जब आपने उसको यूज़ किया तो उसका क्या इफेक्ट हुआ। कंसिस्टेंसी में हम क्या करते हैं कि सिमिलर ऑपरेशंस को यूज़ करते हैं, सिमिलर एलिमेंट्स को यूज़ करते हैं सिमिलर तरह का टास्क अचीव करने के लिए। जैसे सपोज करें मुझे एक पीपीटी स्लाइड्स बनानी है, तो मैं कोशिश करूँगा कि जिस तरह एक स्लाइड बनाऊँ फिर उस तरह मैं दूसरी स्लाइड बनाऊँ ताकि उनमें सिमिलरिटी रहे, उनका कलर सेम रहे, उनके फ़ॉन्ट स्टाइल सेम रहे, उनके अंदर मैं सेम चीज़ें फिर यूज़ करूँगा, ठीक है। उसके बाद लेक्चर नंबर 13, लेक्चर नंबर 13 के अंदर सबसे पहले हमारे पास जो कॉन्सेप्ट दिया गया वो इनपुट डिवाइसेस का। देखिए कोई भी चीज़ जो आप यूज़ करते हैं कंप्यूटर के अंदर डाटा एंटर करने के लिए वो आपकी इनपुट डिवाइसेस कहलाती है, ठीक है जी। अब इनपुट डिवाइसेस के लिए हमारे पास अलग अलग चीज़ें आ जाती हैं। सबसे पहले हमारे पास कीबोर्ड आ जाता है। The most common method for entering data into your computer is keyboard. उसके बाद यहाँ पे कहता है कि कीबोर्ड एक ऐसा मेथड जिसके थ्रू आप डाटा को कॉमनली इंटर करते हैं। Most people are quite familiar with the layout of the standard alphanumeric keyboard, often called the Q W E R T Y keyboard. जो आपका आप कीबोर्ड यूज़ कर रहे हैं इस वक्त वो भी Q W E R T Y keyboard ही है। The name being derived from the first letter in the uppermost row of the uppermost row from left to centre. उसके बाद यहाँ पे अल्फ़ाबेटिक कीबोर्ड दिया गया है। उसके बाद यहाँ पे ड्वॉर्क कीबोर्ड दिया गया है। अल्फ़ाबेटिक कीबोर्ड में क्या होता है कि वही जो आप Q W E R T Y में वही यहाँ पे बताया गया होगा। उसके बाद डिवॉर्क कीबोर्ड जो होता है ये डिज़ाइन किया गया स्पेशली टच करने के लिए, यानी कि टच करके अगर कोई चीज़ टाइप करना चाहें तो ये उस पर्पज़ के लिए बनाया गया था, ठीक है जी। उसके बाद यहाँ पे क्रोड कीबोर्ड आ गया। इसमें क्या होता है कि several keys must be pressed at once in order to enter single character, यानी कि हमें मल्टीपल कीज़ को एक साथ प्रेस करना पड़ता था अगर हमें कोई सिंगल इंस्ट्रक्शन जो है वो अपने कंप्यूटर के अंदर इनपुट करवानी हो तो। उसके बाद हैंड राइटिंग का कॉन्सेप्ट आ जाता है कि hand writing is a common and familiar activity, a method of text entry. जैसे कि अगर हमें कोई टेक्स्ट एंटर करना चाहते हैं तो हम एबल होंगे कि हम जैसे पेपर के ऊपर कोई चीज़ टाइप करते हैं, हम इस तरह टाइप करेंगे और कंप्यूटर हमारा उसको स्कैन करेगा और उसको इनपुट लेके उसको फिर कन्वर्ट कर लेगा टेक्स्ट के अंदर।
स्पीच के साथ भी हम लोग डाटा की एंट्री कर सकते हैं और ये एक ईजीएस्ट वे होता है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे पोजीशनिंग, पॉइंटिंग और ड्राइंग का कंसेप्ट दिया गया है कि माउस हमारे पास आल्सो एक मेजर कंपोनेंट है जिसके थ्रू हम डाटा एंटर करते हैं। इसके ऊपर एक लेफ्ट क्लिक होती है, राइट क्लिक होती है और ये सारा यहाँ पे चीज़ें लिखी हुई हैं, आप खुद यहाँ पे पढ़ लीजिएगा। उसके बाद फुट माउस का कॉन्सेप्ट दिया गया है। फुट माउस भी एक कंप्यूटर माउस है जो कि एबिलिटी रखता है कि आप कर्सर को मूव कर सकते हैं, क्लिक कर सकते हैं with the help of your feet. उसके बाद टच पैड दिया गया है कि टच पैड में आपको यानी कि टू से थ्री इंचज़ ये आपके लैपटॉप के ऊपर यहाँ पे लगा होता है, ठीक है। और यहाँ पे आप लेफ़्ट क्लिक कर सकते हैं, राइट क्लिक कर सकते हैं, ड्रैग एंड ड्रॉप कर सकते हैं और एक माउस कर्सर को आप मूव कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद टच स्क्रीन का कंसेप्ट दिया गया है। Touch screen displays allows the user to input information into the computer simply by touching the appropriate part of the screen और touch a sensitive part near the screen. उसके बाद स्टाइलस और लाइट पेन। स्टाइलस जो है ये भी एक तरह का पेन ही होता है, एक इंस्ट्रूमेंट होता है जिसके थ्रू आप चीज़ें यूज़ कर सकते हैं। टच स्क्रीन यूज़ समझ लें आप एक तरह का, ठीक है, कि आप पेन के साथ टच करके यूज़ कर सकते हैं इसको, ठीक है। उसके बाद लाइट पेन भी एक इस तरह का इंस्ट्रूमेंट है जो कि चीज़ें ड्रा करने के लिए स्क्रीन के ऊपर यूज़ किया जाता है। आई गेज बेटा बेसिकली एक एक पहले मशीन है जो कि एडवांस टेक्नोलॉजी के अंदर हम लोग देखने को मिलेंगी हमें, जिसके अंदर हम लोग अपनी आई के कॉन्टैक्ट से ही अपना कंप्यूटर कंट्रोल कर पाएंगे। उसके बाद कर्सर की कंसेप्ट दिया गया है कि लेफ्ट एरो, राइट एरो, ठीक है, अप एरो, डाउन एरो के बटन बने होते हैं जिनसे हम चीज़ों को up down left right move करवा सकते हैं। उसके बाद डिस्प्ले डिवाइसेस कंसेप्ट दिया गया है। Cathode ray tube is a television like computer screen, still most common as we write this, but rapidly being displaced by flat LCD screen. ये आप कर लीजिएगा। ये लिक्विड क्रिस्टल डिस्प्ले भी होता है, ये भी हम लोग यूज़ करते हैं। आपने बस आपने ये पढ़ लेना है कि ये लैपटॉप के अंदर यूज़ करते हैं और वो वहाँ कहाँ पे यूज़ करते हैं, आपको ये बस पता होना चाहिए, इतना को ज़्यादा इसमें इंटरेस्टिंग वाली बात कोई नहीं है। उसके बाद touch, feel and smell. Sense of touch and feel is also called use for feedback. तो ये यहाँ पे कंसेप्ट दिया गया। उसके बाद लेक्चर नंबर 14 दिया गया, इंटरेक्शन क्या होता है। इंटरेक्शन यही होता है कि जो हम शुरू से लेके अभी तक पढ़ रहे हैं कि हम कंप्यूटर के साथ कैसे इंटरेक्ट करें, कैसे कंप्यूटर को जो है वो ईजी टू यूज़ बनाएं, ईजी टू लर्न बनाएं, ठीक है, जो हम यूजिबिलिटी कंसेप्ट पढ़ के हैं वो सारा वही है। उसके बाद टर्म ऑफ इंटरेक्शन आ जाती है कि डोमेन, कि आप किस एरिया के अंदर रह के आप काम करना चाहते हैं। टास्क क्या होता है कि आप क्या करना चाहते हैं, ठीक है। गोल क्या होता है कि आप क्या अचीव करना चाहते हैं, ठीक है जी। उसके बाद ये गुल्फ ऑफ एग्जीक्यूशन और गुल्फ ऑफ वैल्यूएशन वही है जो मैं आपको पहले बता के आया हूँ, difference between intention and available action, ठीक है जी। उसके बाद ये गुल्फ वैल्यूएशन में आपको बताया था कि एक बंदा कितनी एफर्ट इन्वेस्ट करता है अपने टास्क को अचीव करने में, तो ये गुल्फ ऑफ वैल्यूएशन कहलाता है। इग्नोमोनिक्स का तो यहाँ पे कहते हैं जी study of the physical characteristics of the interaction. उसके बाद ये आप सारी चीज़ें यहाँ पे स्किप कर दें, ये आपके करने वाले कोई नहीं है। अब यहाँ पे आ जाइए मेन्यू के ऊपर।
मेन्यू से आप यहाँ पे दोबारा करना शुरू कर दें कि मेन्यू के अंदर आपके पास यहाँ पे कौन कौन सी चीज़ें होती हैं, तो ये आपको यहाँ पे पता होना चाहिए। ये option available to the user displayed on the screen and selecting using the mouse, numerical and alphabetic keys. ये थोड़ा सा आप पढ़ लीजिएगा यहाँ पे मेन्यू को। नेचुरल लैंग्वेज किसे कहते हैं? Perhaps the most attractive means of communicating with computer at least at first glance by its natural language. उसके बाद क्वेश्चनिंग आंसर किसे कहते हैं? Dialogue is a simple mechanism for providing input to an application in specific domain, यानी कि अगर आपने कोई क्वेश्चन अगर आस्क करना हो तो ये क्वेश्चन आंसरिंग वाला बॉक्स होता है यहाँ पे। तो खैर जो चीज़ करवाने वाली बस मैं आपको वही करवाऊंगा। उसके बाद ये W I M P interface आ जाता है। Currently many application common environment for interactive computing and example of Win I M P interface styles often simply called window windowing system. W I M P stand for Windows icon menus and pointers and is is default interface style for the majority of interactive computer system. उसके बाद पॉइंट एंड क्लिक का इंटरफेस आ जाता है, तो ये आप एक बार पढ़ लीजिएगा। उसके बाद lecture number 15, W I M P interface, windows, icons, mouse and pointers का स्टैंड फॉर याद कर लें। Window are the area of the screen that behave as if they are they were depend, uh, independent terminal in their own rights. तो ये आप थोड़ा सा कर लीजिएगा। उसके बाद ये आइकॉन दिए गए हैं जो आप यहाँ पे माई कंप्यूटर ये वो आइकॉन आप यूज़ करते हैं। तो पॉइंटर दिया गया है कि आपको ये जो माउस आप ड्रैग एंड ड्रॉप करते हैं ऊपर नीचे या आप सरफेस के ऊपर घुमाते हैं तो ये सारे के सारा उसको कर्सर जो होता है उसको यहाँ पे पॉइंटर कहा जा रहा है, ठीक है। उसके बाद ये आपको मेन्यूज जो मिलते हैं जिसके थ्रू आप डिफरेंट चीज़ें कंट्रोल कर रहे होते हैं उसे मेन्यू कहते हैं। फाइल वगैरह ये वो बटन आपको दिए जाते हैं जिसके थ्रू आप चीज़ों को एक्सेस कर पा रहे होते हैं, डिफरेंट तरह के एक्शन जो आप परफॉर्म कर पा रहे होते हैं। रेडियो बटन यहाँ पे आ जाता है, button can also be use to toggle between the two states, ठीक है। उसके बाद चेक बॉक्स आ जाती हैं, ठीक है, कि आपने चेक करना होता है किसी एक चीज़ को। उसके बाद यहाँ पे टूल बार कंसेप्ट आ जाता है कि आप टूल बार को स्लाइड कर सकते हैं ऊपर नीचे, लेफ्ट राइट, पुल डाउन कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे मज़ीद डायलॉग बॉक्स दिया गया अगेन से, और, और तो यहाँ पे कुछ नहीं है आपके करने वाला, बस आप यही कर लें, आपको यही काफ़ी है। ये आप इसको भी स्किप कर दें। हाइपर टेक्स्ट दिया गया है जी, सो इसमें बस वो एक आधे डेट वगैरह ही है, और तो यहाँ पे कुछ भी नहीं है बस जी। तो यही आज का लेक्चर था, होप करता हूँ कि आपको इस लेक्चर की समझ आई होगी। फिर भी कोई ज़हन में क्वेश्चन हो तो आप पूछ सकते हैं। मिलते हैं इंशाल्लाह अगले लेक्चर के अंदर, तब तक ले इजाज़त दीजिए जी। अल्लाह हाफिज़, अस्सलाम वालेकुम।